प्रदेश सरकार में नए मुखिया के आते ही राजस्थान का पुलिस और प्रशासनिक बेड़ा हरकत में आ गया है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेकर पदभार ग्रहण करने के कुछ ही देर बाद Bhajan Lal Sharma मीडिया से रूबरू हुए। उन्होंने अपनी प्राथमिकताएं बताते हुए कहा था कि प्रदेश में लगातार बढ़ रहे अपराधों पर अंकुश लगाने और Paper Leak मामलों की जांच के लिए स्पेशल टास्क फोर्स का गठन होगा।
हमारी महिलाएं और बालिकाएं, उनकी सुरक्षा सुनिश्चित हो, निश्चित रूप से हमारी ये सरकार इसके लिए काम करेगी। यही नहीं, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि प्रदेश में जिस तरह से भ्रष्टाचार, निश्चित रूप से हम जीरो टॉलरेंस पर काम करने वाले हैं। भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था, सुरक्षा, ये हमारा संकल्प है।
शनिवार को डीजीपी उमेश मिश्रा मुख्यमंत्री से मिलने गए। मुख्यमंत्री से मिलने के बाद पुलिस महानिदेशक ने गैंगस्टर पर लगाम लगाने और Paper Leak मामलों की जांच के लिए दो अलग-अलग स्पेशल यूनिट का गठन कर दिया। Paper Leak मामलों के लिए SIT गठित भ्रष्टाचार और Paper Leak की घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए एडीजी वीके सिंह के निर्देशन में स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया गया। इस SIT का ढांचा तय कर दिया गया है। इसमें एक एडीजी, एक आईजी या डीआईजी, एक एसपी, चार एडिशनल एसपी, चार डिप्टी एसपी, दस इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर, दस एएसआई और हेड कांस्टेबल के साथ पंद्रह कांस्टेबल और ऑफिस कार्य का स्टाफ होगा। ये एसटीआई केवल एक प्रकरण की जांच के लिए नहीं बनी है, बल्कि स्थायी रूप से बनी है, जो वर्तमान में दर्ज Paper Leak के मामलों की जांच करेगी और भविष्य में होने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के Paper Leak की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए प्रभावी कदम उठाएगी। इस टीम के लिए अलग से संसाधन जुटाए जाएंगे। बदमाशों पर लगाम के लिए Anti Gangster Task Force. प्रदेश में संगठित अपराधों पर लगाम लगाने के लिए भी डीजीपी उमेश मिश्रा ने special unit anti gangster task force का गठन किया है। इस Anti Gangster Task Force का प्रमुख एडीजी क्राइम दिनेश एमएन को बनाया गया है। इस फोर्स में कुल पैंसठ पदों पर अफसरों और कर्मचारियों की नियुक्ति होगी। स्पेशल गैंगस्टर टास्क फोर्स में एक एडीजी, एक आईडी या डीआईजी, एक एसपी, दो एडिशनल एसपी, चार डिप्टी एसपी, चार पुलिस इंस्पेक्टर, बारह सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के साथ चालीस हेड कांस्टेबल, कांस्टेबल और ऑफिस कार्य के लिए कंप्यूटर ऑपरेटर नियुक्त किए जाएंगे। बढ़ते अपराधों पर अंकुश जरूरी। राजस्थान पिछले कुछ सालों में गंभीर प्रवृत्ति के अपराधों में काफी बढ़ोतरी हो रही है। यहाँ पर खासतौर पर वसूली गैंग्स काफी सक्रिय हैं, जो बड़े कारोबारियों को जान से मारने की धमकियां देकर लाखों करोड़ों रुपए वसूलते हैं और रुपए नहीं देने वालों पर जानलेवा हमला करते हैं। वसूली के लिए बदमाशों में आपसी गैंगवार की घटनाएं भी होती हैं। इन घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए यह स्पेशल यूनिट काम करेगी। संगठित गिरोह में काम करने वाले बदमाशों की पहचान, उनका डेटाबेस तैयार करना, पड़ोसी राज्यों, केंद्रीय एजेंसियों के साथ तालमेल करके संगठित बदमाशों पर शिकंजा कसा जाएगा और गैंगवार पर रोक लगाने का प्रयास किया जाएगा।